Hello students, welcome to GEOMETRY DEFENCE ACADEMY। तो जो 3rd Round में e-counselling है उसमें Seat Matrix के हिसाब से आपको भाई सैनिक स्कूल को सेलेक्ट करना है। अगर आपने उसको ऐसा नहीं किया तो फिर आपका ये मान के चलिए आपका सिलेक्शन नहीं होगा और फिर जिस बच्चे के कम मार्क्स होंगे वो आपकी जगह सेलेक्ट हो जाएगा। तो अब Seat Matrix को कैसे करेंगे, चलिए मैं आपको ये बताता हूँ। देखो Seat Matrix कैसे करना है भाई, आपको ये सैनिक स्कूल सोसाइटी है, ये ऑफिशियल वेबसाइट है सैनिक स्कूल सोसाइटी की, और यहाँ कह भी रखा है देखो इन्होंने, instruction, kindly read instruction carefully and check seat matrix for school before choice, ये कह रखा है इन्होंने, ठीक है। अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे उन्होंने बताया कि भाई 3rd Round की e-counselling करने से पहले आपको क्या करना है, आपको Seat Matrix को जाना है। तो Seat Matrix में चलते हैं, चलिए Seat Matrix में चलते हैं। तो ये हो गया भाई आपका Seat Matrix. यहाँ से जाएंगे आप, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हो गया आपका ये। एक बात और बता दूं, यहाँ पे Seat Matrix की आवश्यकता नहीं है आपको इस वाले में, यहाँ पे तो वैकेंसी वैकेंसी आप जब चाहो तब ले लेना, घर पे भी आएगा आपका ज्वाइनिंग लेटर, मैं बता रहा हूँ आपको। अगर आप इसको नीचे वाले को नहीं भी सेलेक्ट करेंगे तो आ जाएगा, अभी तो बहुत, इसमें तो बहुत वैकेंसी है। तो ऊपर वाले सरकारी सैनिक स्कूल की बात करते हैं, चलिए देखो ये, ये, ये खुल गया Seat Matrix, ठीक है। अब देखो यहाँ से अगर मैं बात करूँ, देखो ये है टोटल सीट, ये अगर मैं बात करें ये है, यहाँ पे टोटल काउंट हो रहा है। और इधर से आप देखेंगे सैनिक स्कूल कालीकरी और सैनिक स्कूल कालीकरी में क्या है, ये सारी टोटल हो गया अभी आपका 12 हैं, किसी में 3 है, किसी में 16 है, ये, ये किसी में 4 है। और अभी ये रिकंसीडर की वजह से बची हुई है सारी ये Seat Matrix आपको, ये आपको देखो तो यहाँ से ये सारी मिल जाएगी, ठीक। तो मुझे लगता है अब ये क्लियर हो गया। देखो ये सारे सैनिक स्कूल हो गए, ये इनका पता चल गया बॉयज़ गर्ल, ये यहाँ से पता चल गया क्या कितनी वैकेंसी आपकी खाली है, ये रहा, ठीक है। ऊपर कैटेगरी लिखी हुई है, तो यहाँ से आपको ये सारी स्पष्ट पता चल रही है कितनी वैकेंसी खाली है। ये खाली नहीं है, ये भी ध्यान रखना, ये रिकंसीडर मोड की वजह से बची हुई है। तब आप क्या करें, अब आप इसको वहाँ से आपको क्या करना है भाई, वहाँ से देखें, जैसे, जैसे मान के चलिए मैं आपको बताता हूँ, जैसे किसी बच्चे को सैनिक स्कूल गोपालगंज में जाना है, भाई देखना है कि मुझे कौन सा सेलेक्ट करना है, तो गोपालगंज आपने देख लिया, गोपालगंज में कितनी सीट है, 2133, ये, ये हो गया, ठीक है, अदर स्टेट 4। लेकिन अभी आपको एक काम और करना है भाई, जैसे अदर स्टेट की 4 बची हुई है, लेकिन ये देखना है कि आपके स्टेट की कितनी बची हुई है। आपके स्टेट की बचाने के लिए क्या करेंगे, वो चलेगा यहां से पता, वो यहां से पता चलेगा आपके स्टेट की कितनी है, ठीक। तो आपको क्या करना पड़ेगा, सैनिक स्कूल गोपालगंज में जाएंगे और सैनिक स्कूल गोपालगंज को जैसे ही आप करते हैं, देखो ये रहा, ठीक। सैनिक स्कूल गोपालगंज में अगर मैं बात करूं, बाहर से 21 वैकेंसी थी, उसमें 15 फिल हो चुकी है, पाँच, पाँच भर सकती है मैक्सिमम, और इन राज्य से वैकेंसी भरी जा चुकी है, राजस्थान से 2, मणिपुर से 1, महाराष्ट्र से 1, मध्य प्रदेश से 4, झारखंड से 4, ठीक है, तो आंध्र प्रदेश से 1। और मैक्सिमम वैकेंसी, आ, किसी भी स्टेट को, आ, 5 अलॉट की जा सकती है, ठीक है। तो अब लेट अस सपोज मान के झारखंड की 4 वैकेंसी भरी जा चुकी है, तो एक वैकेंसी झारखंड से और मिल सकती है।
ठीक, तो आपको दो चीज़ों की इसमें हेल्प लेनी पड़ेगी। वन इज पहले Seat Matrix देखिए, और दूसरा जैसे आपने let suppose seat matrix check कर लिया आपने, Seat Matrix जैसे मैं, मैंने आपको दिखा, Seat Matrix आपने चेक किया यहाँ से, और ये देखो Seat Matrix आपने चेक, चेक कर लिया, और चेक करने के बाद यहाँ पे देख लिया आपने बारह वैकेंसी है जैसे इसमें पहले वाले में, ठीक है, ये कितनी है, बारह वैकेंसी है आपका कोरुकोंडा में। लेकिन बारह वैकेंसी कालीगिरी में मान के चलिए बारह वैकेंसी, लेकिन बारह वैकेंसी अदर स्टेट की चार। अब वो अदर स्टेट में कौन कौन है वो पता चलेगा आपको यहां से, अदर स्टेट में यहां से पता चलेगा, यहां से पता चलेगा अदर स्टेट में, ठीक है। सैनिक स्कूल है ना कालीगिरी, देखो अभी मैं दिखाता हूं आपको, ये रहा अदर स्टेट में ये वैकेंसी भरी जा चुकी है। देखो इसमें बिहार की दो हो चुकी है, आपका उत्तर प्रदेश से तीन हो चुकी है, तमिलनाडु से एक, राजस्थान से तीन, महाराष्ट्र से तीन, ये वैकेंसी भरी जा चुकी है अदर स्टेट से, ठीक। तो अब आपको ऐसे पूरा एकदम टैली करके तब उसको Select करना है। ऐसे दस स्कूल को आप टैली कर लीजिए और फिर अपना इस राउंड को सबमिट कर दीजिए। अब सवाल ये उठता है भाई प्राइवेट सैनिक स्कूल में कितनी सीट भरी गई है? ऐसा सुनने में आ रहा है कि प्राइवेट सैनिक स्कूल की भी सारी सीट भरी गई, उसकी जल्दी से वीडियो लेके आऊंगा, मैं बताऊंगा उसकी कितनी सीट भरी गई है, उसकी मैं सारी एकदम बताऊंगा आपको कितनी सीट भरी गई है। ऐसा सुनने में आ रहा है उसकी सारी सीट खाली भरती जा रही है, अभी पता चलेगा उसकी सीट भी कितनी भर रही है, उसको मैं बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। Thank you students.